दोस्तों आप मैंसे जो लोग office में काम करते होंगे उनके पास email से PDF फाइल तो जरूर आती होंगी पिछले वीडियो में हमने जाना था कि कैसे PDF फाइल को editable MS Word की फाइल में convert करते हैं पीडियेफ फाइल को भी editable MS Word की फाइल में convert कर सकते हैं चलिए जल्दी से चलते हैं अपने PC पर यहां पर आपको PDF फाइल दिख रही होगी इसको हम डबल करके open करते हैं तो यहां पर यह जो PDF फाइल है यह Hindi font में type की गई है जिसमें जिस भी user ने यह type की है उसमें उसने creative font का इस्तमाल किया है जैसे आम तोर MS Word में किया जाता है और उसके बाद इसको PDF में convert कर दिया गया और mail के थुरू भेज दिया गया अब इसकी दिक्कत क्या है कि जब भी इसको convert किया जाता है editable text document में तो कुछ औरी font दिखाई देता है उसकी वज़े में आपको बताता हूँ असल में होता क्या है कि जो PDF file होती है वो होती है portable document format so यहाँ पे जब आप PDF बनाते हैं किसी file को तो file के सारे elements उसके साथ में चले जाते हैं जैसे कि Hindi font भी जो दिख रहा है लेकिन जब इसको convert करते हैं तो असल में वो जो font है वो दिखाई नहीं देता अगर user के computer में कृतिदेव font नहीं है और online तो यह वैसे भी काम नहीं करता है online तो आपको कृतिदेव देवलेस font दिखाई नहीं देते वहाँ पे mangal fonts दिखते हैं तो चलिए देरने करते हैं इसको हम convert करके देखते हैं हमने Google Drive open कर ली है यहाँ पे हम file को upload करेंगे जो PDF file है तो file upload के button पे click करेंगे इसको select करेंगे और file को upload कर देंगे यहाँ पे आप देख रहे हैं कि PDF file आ गई है मैं इस पे right click करूँगा और यहाँ से Google Doc में इसे open करूँगा जैसे मैं Google Doc में open करूँगा तो यह editable file में convert हो जाएगी Google Doc मैं इसे open कर लेता हूँ यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यह जो file है वो इस तरह से convert हुई है तो अगर मैं कहूँ कि यह font आपको दिख रहा है हो सकता है कि यह कृतिदेव font हो लेकिन आप इसे Google Doc में edit नहीं कर पाएंगे क्योंकि यहाँ पर आपको कहीं भी कृतिदेव font नहीं मिलेगा तब इस file को आप कैसे edit करेंगे तो इसका एक बड़ा आसान सा तरीका है जो Google Drive है जो Google Doc है वो images को बड़े आसानी से convert कर देता है edit text में क्योंकि Google Drive में एक inbuilt OCR होता है यानि optical character recognition और वो किसी भी image में लिखे हुए अक्षरों को पढ़ लेता है और text में convert कर देता है तो इसका मतलब यह है कि हमें ये जो file हिंदी की इसे image में convert करना होगा अब उसके दो तरीके हैं या तो आप screen capture करके इस image में convert करें या फिर आप के पास अगर scanner हो सो यहाँ पे मेरे दोबारा से मैं PDF फाइल पे आ चुका हूँ और यहाँ पे मैं इसको full screen कर लूँगा जहाँ पे सारे text मुझे दिखाई देंगे अब आपके computer में एक tool होता है जिसे बोलते है snipping tool सो आपको यहाँ पे search bar में type करना है snipping tool और यह खुल जाएगा यहाँ पे new पे जाना है जो text area है उसको select करना है और यहाँ से इसको save कर देना है save करने के लिए भी आप सीदे सीदे Hindi PDF लिग दीजे और jpg मैं इसे save करने वाला हूँ सो मैंने इसे jpg में save कर दिया अब दुबारा से मैं इसको google drive पे upload करूँगा सो मैं google drive को यहाँ से open कर लेता हूँ और new पे जाता हूँ file upload के option पे अब यहाँ पे जो हमारी Hindi PDF jpg file है हम उसको select करेंगे और google drive पे upload कर देंगे तो देखें यहाँ पे हमारी Hindi PDF jpg file आ गई है अब इसको right click करना है open with google doc करना है और कुछी seconds में जो आपकी jpg file है वो google drive के inbuilt OCR के थूँ convert हो जाएगी editable text format में देखें कुछ इस तरह से तो यहाँ पे सबसे उपर आपकी जो image है original वो आपको दिखाई देगी तो आपको जो आपका text है जो आपकी image में था वो आपको मिल जाएगा और आप इसे बड़े आसानी के साथ में edit कर सकते हो आप चाहो तो यह उपर वाली image आपको दिख रही है आप इसको delete कर सकते हो ताकि आप आसानी text को edit कर पाओ अब बहुत सारे लोग इसे हैं जिनके computer में mangal font नहीं होगा unicode font नहीं होगा और फिर से चाहते कि PDF तो हमने convert कर ली लेकिन edit हम इसको करें कृतिदेव font में इसको convert करने का बड़ासान सा तरीका है आपको जाना है एक website पे जिसका नाम है wrd.bih.nic.in और यहाँ पे आपको arrow वाला है आप arrow वाला है इसपे click करेंगे और यहाँ पे यह जो font अभी हमारे पास आया है यह है देवलेस font यह कृतिदेव font इसको हम select करेंगे ms word को हम यहाँ से open करेंगे यह इस तरह से इसको paste करना है select all करना है और यहाँ से simply आपको कृतिदेव font को select कर लेना है अब आप बड़ी आसानिगी साथ में किसी भी हिंदी pdf को editable text document में convert भी कर पाएंगे तो अगर आप चाहें तो उसमें mangal font या unicode font के साथ में भी editing कर सकते हैं या फिर चाहें तो उसको convert कर सकते हैं दुबारा से कृतिदे font में अगर आप हमारे courses देखना चाहते हैं लेना चाहते हैं तो आप हमारी website procomputercourse.com पे जा सकते हैं वहाँ आपने बेहत सरल भाषा में courses तेग्यार किये हैं जैसे कि videos आपको my big guide पे मिलते हैं तो एक बार जरूर चेक आउट कीजेगा देखेगा feedback दीजेगा कि किस तरह की website आपको लगी है और किस तरह की courses आपको लगे और मैं आपके लिए हमेशा ऐसे वीडियो लेकर आता रहूँगा तब तक के लिए जाहिन पंदे मतरम